साथियो छब्वेस नॉब्बर दो हजार वीस को देश ब्यापी हर्ताल हो रही है और ये हर्ताल अब तक की सबसे बड़ी हर्ताल है इतनी बड़ी हर्ताल कभी नी हुई है जितनी ताकतवर तरीके से जितनी जादा संख्या में देश की जनता इस हर्ताल में सामिल हो रही है इस हर्ताल के जो मुद्दे हैं उसमें मजदूर के मुद्दे हैं किसान के मुद्दे हैं और दुकानदार के मुद्दे हैं इस संबन्द में जो जानकारी है जो वीडियो हम बना चुके हैं उसकी लिंक मैं नोटिफिकेशन में डाल देता हूँ 26 और 27 तारीक को किसान भी देशब्यापी आंदोलन कर रहे हैं आप से बिशेश आग रहे हैं कि आप इन दोनों वीडियो को जरूर सुन लें ताकि आप इस हर्ताल में कौन-कौन से मुद्द हैं क्यों ये हर्ताल हो रही है इस हर्ताल का कारण क्या है ये हर्ताल करना क्यों जरूरी है सरकारी की क्या गलत नीतियां है आप जनता पर इन नीतियों का क्या असर हो रहा है किस तरीके से नौजवान का जीवन बरबाद किया जा रहा है किस तरीके से कार खाने के मजदूरों का जीवन बरबाद किया जा रहा है किस तरीके से हमारे जो यूत बच्चे हैं जो कॉलेजों से स्कूलों से पढ़कर के निकल रहे हैं उनका कैसे जीवन बरबाद होने वाला है किस तरीके से किसानों की खेती को बरबाद किया जारा है किस तरीके से जो किसान के नौजवान बच्चे हैं उनके जीवन को बरबाद किया जारा है आम जनता है, गरीब है, खेत मजदूर है उनका जीवन कैसे बरबाद किया जा रहा है असंगट छितर में निर्मान मजदूर पुल बनाते हैं रोड बनाते हैं सड़क बनाते हैं यह सारे मजदूरों का जीवन कैसे बरबाद करने वाले हैं इसको उनको समझना है साथियो हमारा सबसे वारा सेक्टर है लोडेंग आटल हैं लोड़ जो ट्रक्पर्किंट कान्स collector इसे बंट हैं इसके बाभू इसके जो श्टार्ब के लोग ऋड़ हैं जो हमाली करने वाल्यूर जा रहा हैं सरकार की गलज़नी हों कि कारण से इसको शाती हमकों समझ शूमजना आ है उसके साथ में एक बहुत बढ़ा सेक्टर है schema worker यह वो मज़दूर है जो मेहनत करते हैं मगर इनको मेहनत का पूरा मेहनता नहीं मिल रहा इनको सरकार सिर्मिक नहीं मांती इसमें आगनवारी है कारी करता है सहायका है इसमें आशा उसा सहयोगनी है इसमें जो मध्यान भोजन कर्मी है इस तरीके के भूत सारे स्कीमवर करें जिनको सिंवख नहीं माना जा रहा जिनको मजधूर नहीं मानती है तो इनकी क्या समझ्या है उसको भी साथ हमको समझना है उसके साथ म says सबसे बड़ी बात जड़त encase क्योब जो कार खानों में जो मजधूर है कारखानों में जो नौकरी कर रहे हैं, चाहो पर्मानेंट हो, चाहो स्टाप में हो, चाहो फिक्स्टर में हो, चाहो टैनिक में हो, चाहे हो अपिंटेस में हो, यह जो यूत बच्चे हैं, जिनका सबसे खतरनाक सोसन हो रहा है, हर्ताल क्यों हो रहा है, यह सारा समझना बहुत ज़रूरी है इसलिए आप सभी से मेरी अपील है कि ये जो वीडियो हमने नोटिफिकेशन में डाले हैं इनको ज़रूर सुनें तो ये सारा महनत का सुवर्ग है जो अपनी महनत करके रोजी रोटी चलाता है अपनी घर परवार को पालता है अपने बच्चों को पालता है ये सब कुछ नष्ठ हो जाएका साथ यो तो हमारे बच्चे है ये रोजी रोटी हमारी नष्ठ हो जाएगी रोजी रोटी नहीं होगी तो हमारे बच्चों को हम कैसे पालेंगे दो वप्त की रोटी कैसे होगी बच्चों को कैसे हम पढ़ा पाएंगे बच्चों को का इलाज क से करा पाएंगे, सब चीज पैसे से जुड़ी हुई है, और पैसा हमको मजदूरी से मिलता है, स्रम से मिलता है, महनत से मिलता है, अगर हम स्रम की कीमत से मिलता है, जो स्रम की कीमत डिसाइड होगी, उसी तरीके से हमें मजदूरी का पैसा मिलेगा, इसलिए साथ यह बहुत मह समंझना है कि श्रम की कीमत सही मिले मजदूर को नोज़मानों को परमनेन नकरी मिले बार्माने क्मसे कम 21,000 रुपे महीना हो यह इसा रोजगान मिले परमनेन नकरी मिले ताकि हमारी हमको कोई भी कारखाना मालक नौकरी से भगाना पाए बार बार भगाने का काम न हो हमको इस्थाई नौकरी मिले, इस्थाई रोजगान मिले ताकि हमको बैंकों से लौन मिल सके घर का हम छोटा सा घर बना सके ये सब चीज़या सातियो जोड़ी हुई है जिसको हमको समझना है और मैं ये भी कहना चाहता हूँ सातियो आज हम सबसे बुरी परिष्थिती में सबसे बिकट परिष्थिती में है ये देश के यूद का नौज़मान का आम जनता का ये सबसे बुरा वक्त है हमारे देश के किसान अनताता सबसे हम बुरी परिस्थिती में हैं और सरकार जिस रास्ते पर चल रही है ये नरद मोदी जिस तरीके से कॉपरेट कंपनियों देशी विदेशी कॉपरेट कंपनियों के साथ मिल करके जिस तरीके से देश को लूटने का पूरा इस्तिती बना रहे हैं, उससे बिलकुल साफ है कि आने वाले समय में हम सबका जीवन खतरे में हैं, हम सबका बर्तमान और भबिस्ष खतरे में हैं, हमारे बच्चों की जिन्दगी खतरे में हैं, हमारी रोजी रोटी के पेज़ो है और बड़ा हमला हो रहा है और होने वाला है, आप सब को ये जुम्मेदारी दे रहा हूं साथियो, जागुरु खो जाओ, सतर्क हो जाओ, अपने जीवन के बारे में सोचो, जिन्दगी के बारे में सोचो, नहीं सोचेगे हम तो दर-दर की ठोकरे खाएंगे, आज की तारि महिना ये नरंदमोती की सरकार से हमने घोसत करा लिया दवाओ करके, तो हमारे जीवन में खुशा लिया चाहिए, पैसा चाहिए, पैसा चाहिए, पैसा स्रम से मिलेगा, नौकरी से मिलेगा, इस थाई रोजगार से मिलेगा, तो हमको इस बात को समझना है, अच्छी तरीके से समझना है उस समझ करके इस आंदोलन में सामिल होना है ये मेरा पील है हिंदु मुसल्मान का चल रहा है इस राजनीती को समझना है हिंदु मुसल्मान की जो राजनीती है ये पॉल्टेक्स है ये हमारे हमको दिमाग को बुलार मराने के लिए है हमारे दिमाग से हमारे रोजी रोटी का पेट का सभाल हम छोड़ दें हम उससे भटक जाएं उसके लिए ये हिंदू-मुसल्मान चाता है ये हमको समझना है इसलिए साथ ये हमको एक्ता बनानी है वो चा हिंदू हो, चा मुसल्मान हो, चा ब्राम्मा हो, चा ठाकर हो, चा पिछड़ा वर्गिका हो, चा दलत हो, चा सुद्र हो, सब सारे महनतकस वर्ग की एकता बनाना है जो भी महनत करने वाला है, जो महनतकस है, वो हमारा भाई है हम तो यह भी समझना है नंगे रूप में कि आज जो ए खुले रूप से जो आम अदमी है गरीव अदमी है मजदूर है किसान एक करमचारी है वो गरीब हो रहा है मजदूरी की कीमत घट रही है मेगाई के साथ से स्रम की कीमत घट रही है इस ताइनोकरी खतम हो गई है ठेकेदारी में फिक्स्टर में टैनिंग में बहुत कम पैसों में काम कराया जा रहा है तो स्रम की कीमत घट रही है और पूझी पती का मुनाफ़ा बढ़ रहा है पुझी पती दिनों दिन माला माल हो रहे हैं इसके कारण से अमीरी और गरीवी की आसमानता बढ़ रही है गरीव और गरीव हो रहा है गड़े में जारा अमीर और अमीर हो रहा है और अमीर हो रहा है पैसे के उपर पैसा कमा रहा है ये साथ योग सरकार की गलत नीतियों का पड़नाम है हमारा कोई नसीब खराब नहीं है हमारी किसमत खराब नहीं है नसीब किसमत से इस बात का कोई संबन्द नहीं है इस बात को समझ लो भगवान का इस बात में कोई रहा नहीं है मंदिरों, मस्जितों, गुरुद्वारों, चर्चों का इस मसले से कोई लेना देना नहीं है आज पैसा चाहिए, पैसा स्रम से आएगा पैसा जब तक नहीं आएगा हम खुश नहीं रह सकते हैं इस बात को गाठ बांद लो, इस बात को अच्छी तरीके से समझ लो स्रम की कीमत सही तरीके से मिले, हमको स्थाई रोजगार मिले रोजाना भगाने वाला काम न हो, रोजाना हमें ये न कहें कि आज भग जा ये नहीं करेगा तो नौकरी से भगा दूगा, इतना काम नहीं करेगा तो नौकरी से भगा दूगा मेरी बात नहीं सुनेगा तो नौकरी से भगा दूँगा ये नौकरी से भगाने का जो डर है इस डर को खतम करना है हमारे मित्र हैं जो भारती जन्ता पार्टी में है जो यूथ जो बीचे पी के साथ जुड़ा हुआ है उनसे मेरा सवाल है RSS के लोगों से सबाल है क्या आप सुदेशी की बात करते थे आप एक कहते होते देश में सुदेशी आएगा सुदेशी आंदोलन चलाएंगे आप सो परसेंट बिदेशी हो गए क्या यही RSS है यही राज्टिय सोयम सेवक संग है यही भारती जंता पार्टी है जो जनसंग के समय में सुदेशी का नारा लगाते थे आज सो परसेंट देशी बिदेशी पुझी पतियों का हमारे देश पे कबजा करा रहे है क्या यह भारती जंता पार्टी RSS इसलिए है कि नोजवानों का नोकरी पर्माने नोकरी खतम करते हैं आप इसके लिए बीजेपी RSS बनिये कि नोजवानों की नोकरी खतम कर रहे है फिक्स्टरम कानू लेके आ रहे हैं पर्माने नोकरी को खतम कर रहे हैं गुलामी में नोकरी कराने की बात कर रहे हैं आठ घंटे की जगह बारा घंटे काम कराने की बात कर रहे हैं, इसके लिए भारती जंता पार्टी को बोट दिया, जंता ने किसानों के लिए जो देशी बिदेशी कॉपरेट कंपनियों को ला दिया उसमें, आज की तारीक में किसान रुट रहा है, नियूंतम समर्तन मूल प किसान बरबाद हो जाएगा, इसके लिए तुमको बोट दिये थे, ये राजनीती है, ये हमको समझना है, दुकानदारों को बरबाद, 100% FDI, आल्लाइन मार्केटिंग हो गई है, ये सारी देशी बिदेशी कंपनियां हमारे फटकर व्यापार पे कबजा कर रही है, कबजा क जाएगा, मल्टिनेशनल कंपनिया घर घर सामान पहच रही है, तो ये सारा जो कर दिया है, इससे ही बिचारे दुकानदार वरबादरी होंगे, और दुकानदार भाईयों से मैं पूछना चाहता हूँ, आप बता दो, आपकी दुकान पहले जैसे चल रही है, और आप कब चुप रहोगे, कितने दन डरोगे बीजेपी वालों से, उनसे पूछो बीजेपी रैसेस के लोगों से, ये सो परसेंट एपडियाई लेके आए, और एपडियाई का बरोद कर रहे थे, कांग्रेस के समय में देश बंद किया बीजेपी रैसेस वालों, कितने जूटे हैं, आप लोग किन से पूछो जरा, वीजेपी वालों से पूछो लो, आरेसेस के लोगों को बलाके पूछो, कि आप सो परसेंट एपडियाई का बरोद कर रहे थे, अब नरंद मोदी के आने के बार सो परसेंट एपडियाई क्यों ला दी, ये सवाल पूछ सकते हो ना, य पूछ लो, ये ओनलाइन मार्केटिंग क्यों आ गई, ये पूछ लो, अगर वो बता देते हैं, इसका जवाब तो आपके दो, आप कैसे जूटे लोगों, हम आपको क्यों लोट करें, हम बीजेपी के पीछे क्यों चलें, जो पार्टी देश को, देश की जनता को नस्ट कर करने में लगी है, हमारे रोजी, रोटी, रोजगार को नस्ट करने में लगी है, जो पार्टी किसानों का जिंदगी और उनके बच्चों का जिंदगी बरबाद करने में लगी है, क्या हमको इनके पीछे खड़ा होना चाहिए, क्या हमको इनसे सवाल नहीं करना चाहिए, क् हम सवाल किससे करेंगे بتाओ आज ए सिचुचंछ नरंद मोधी की सरकार कर रही है क्या हम राहुल रादी से सवाल कुछे हैं क्या मनमण सिं Körper से सवाल कुछे ए अरे भीया नरंद मोधी से सवाल कुछेंगे बुराई वाली कोई वात ये कार्णूर बीजेपी बदल रा, आरेसेस बदल रा, नरंद मोदी बदल रा तो आज हम सवाल करेंगे बीजेपी से सवाल करेंगे, आरेसेस से सवाल करेंगे, नरंद मोदी से सवाल करेंगे समझ लो इस बात को और समझ करके ताके दोबर तरीके से खड़े हो जाओ यही निवेदन है यही अपील है इतने सारे सवाल मैंने आपके सामने उठाए हैं आप इस सवालों के साथ खड़े होए और जो होने वाली हर्टाले 26 तारी को इसको काम्याब बनाएए इसके आंगे भी अंदोलन होंगे उसके लिए तयार रहिए यह आसान लाडाई नहीं है हमको भूत लड़ना पड़ेगा साथियो ताकेद्वा तरीके से लड़ना पड़ेगा 26 नौबर को भी लड़ना इसके आंगे भी लड़ना यह संगर्स जब तक हमको लड़ना है जब तक इस सरकार ने जो सरमकानों नश्ट कर दिये है जो इस सारी नीतियां बदलती नहीं है सरकार जब तक हम संगर्स करेंगे यह समझ लो तिमा की रूप से तियार हो जाओ 26 निकों सब कुछ हल हो जाएगा यह समझना गलत होगा यह सरकार ननन्दमोदी की सरकार बहुत ज़्यादा बहुमत में है पूजी पतियों के साथ मिलकल के एकदम यह अच्छा मौका है इनको देश को देशी बिदेशी पूजी पतियों का गुलाम बना लें देश को रूट डालें इसलिए आसानी से मानेंगे नहीं है इसलिए हमको लडाई तगड़ी होगी ताकतवर होगी यह लडाई केवल 26 नॉबर को खतमनी होगी हमको 26 नॉबर को लड़ना इसके आंगे भी लड़ना है यह लड़ाई जब तक लड़नी है तक यह संगर्स चलेगा जब तक हम अपने हगतकार की लडाई को नहीं जीत लेते जब तक इसरमकानू जो गलत बना इंको नहीं पलट देते जब तक वापे साथ घंटे की नौकरी हम नहीं पा लेते जब तक किसानों की किसानी को सुरच्छत नहीं कर लेते जब तक किसानों को नियूंतम समर्थन मूल नहीं मिलता जब तक स्वामी नाथन की जो सिपाला से किसानों के लिए लागू नहीं होती जब तक फटकर ग्रापारी जो हमारे है ये 100% FDI करी इसकोब नहीं रोका जा सकता जब तक इस देशी पिदेशी मंटी नैशनल कमपणियों को हमारे देशे खदेड़ा नहीं जाता है जब तक तब तक इस अंगर्ष जलेगा तब तक हमको इस अंगर्ष करना पड़ेगा जब तक हम नौजवान का रोजी रोटी नहीं बचाते, जब तक नौजवान को पर्माने नौकरी ना मिले, जब तक निउन्तम बेतान 20,000 रुपे महिना नहीं होगा, जब तक हमारी नौकरी पर्माने नहीं होगी, जब तक एठेकेदारी पृथा खतम नहीं होगी, जब तक फिक्ष्टर में हमारा सोसन चलेगा, तब तक हम लड़ेंगे साथियो, तब तक हमको लड़ना है, तो यह अंदोलग आज कल में खतम नहीं होगा, चब्वेश को भी खतम नहीं होगा, इस तरीके से हमारा दिमाग बनाएए, इस संगर्स लंबा चलेगा, यह अमीरों, अमीरी और गरीवी के बीच का संगर्स है, एक मेहनत का स्वर्ग और पूजी पती वर्ग के बीच का संगर्स है, एक तरह पूजी पती वर्ग है, जिसके साथ में भारती जनता पार्टी, आरसेस, जैसे उनके गुलाम है, उनके लिए काम करने वाले लोग है, जिनके बाद सेकड़ हद करने हैं दूसरी तरह मेहनत का स्वर्ग है आम जनता है मुझदूर है, किसान है, ब्यापारी है वो इनके साथ ये लाल जन्डे के लोग है हसिया तोड़ा वाले लोग है, कमने स्पाइटियां है समाजवादी बिचार धारा के लोग तो ये संगर्स तकड़ा चलेगा साथियो, ये वर्गी ये संगर्स है जिसको हमको समझना है ये दो वर्गों के बीच का लड़ाई है बीच में थन रखा हुआ है संपत्ती रखी हुई है पुझी पती वर्ग इसको रूट के भाग रहा है मेनत कस बर्ग को भी इसको चाहिए ताकि वो जिन्दा रह सके ये हमारा लड़ाई है जो रोजी रोटी का लड़ाई है ये लड़ाई आसानी से खतम नहीं होगा हमको अपना रोजी रोटी बचाना है हमको अधिकार चाहिए, हमको पैसा चाहिए इसलिए पूजी पती जो हमारा धन लूट रहा है उसको हम रोकेंगे हम रोकेंगे, हम लड़ेंगे, सरकार को पल्टेंगे इस भारती जन्ता पार्टी को सुदारेंगे नरंद मोदी को सुदारेंगे, आरेसेस को सुदारेंगे इनके दोले चलतर को नंगा करेंगे, इनकी गलत नीतियों को जंता को समझाएंगे, सब को मिला करके लड़ेंगे, मुझदूर, किसान, छोटे दुकांदार महनत का सुवर्ग है, 99 फीसदी है, जिस दिन एक खड़ा हो जाएगा, ये दिखेंगे नहीं, बचेंगे नहीं, इक कॉपरेट्स कंपनियां लटे रे, बदेशी लटे रे, दिखेंगे नहीं, भागते नजर आएंगे, ये साथियों हमारी लंबी दूरी की लड़ाई है, जिसको समझना है, दिमाग में रखना है, और दिमाग में रखकर के संगर्स को आंगे बढ़ाना है, आज सोसल मीडिय पर हम देश के यूद को जोड़ सकते हैं, सोसल मीडिय के ऐसा माध्यम है, किसान को जोड़ सकते हैं, मजदूर को जोड़ सकते हैं, इस वीडियो को देश की हर यूद तक, हर किसान तक, हर दुकान दार तक पहुंचा दो, ये जानकारी मिलते हैं, दिमाग की रूप से त्य सारे गुरुप्स में सेयर करो, मेसिंजर में सेयर करो, जहाँ-जहाँ सोचल मीडिया पर डाल सकते हो, वहाँ-वहाँ सेयर करो, बार-बार शेयर करो, दस बार डालो, ताकि लोगों का दिमाग खुले, यह जुम्मेदारी मैं आपको दे रहा हूँ. यदि कोई सवाल है तो चमें व्रक्श में लिखो यदि मैंने कुछ गलत बोला है तो कमेंट वर्क्स में लिखो मैं आपको समझाऊँगा मेरे चैनल पर चले जाओ प्ले लेस्ट पर चले जाओ इतने सारे वीडियो ड़ ले हुगे हैं आप उनको सुनो हर सवाल का जबाव है हिंदुत की राजनीती समझना चाहते हो अभी मैंने वीडियो बनाए है दर्सन सीरीज का एक वीडियो है डिगवेदेक काल से मैंने सुरू किया है आज हिंदुत की राजनीती तक समझा दिया है सुलो वीडियो सलोपुरी राजनीती को समझ जाओगे सब को शेयर कराएजे साथ यह देश को बचाना है भारत माता को बचाना है हमें रोजी रोटी को बचाना है हमारे अपनी बच्चों की जिंदिकी को बचाना है हमारे बुड़े माता-पिता की जिन्दिकी को बचाना है, इसके लिए जाकरुख हो जाओं। तो शेयर करवाने में सयोग करें, जादा से जादा शेयर करवाने, ये मेरी अपील है आपसे, हमारा चैनल सब्क्राइब कर लें। सब्क्राइब नीचे लिखा रहता है, उसको दबाना होता है, घंटी दबाना होती है। आपको आप नरंतर जानकारी देंगे, ये जो संगर्ष चलेगा, इसकी पूरी जानकारी देंगे। और इन वीडियों को समय निकाल करके सुनिए, तो इसी आसा उमीद के साथ कि आप इस सवाल को समझे होंगे, और ये जो जम्मेदारी मैंने आपको दी इसको आप दर्वाहन करेंगे। हम सम मिलकर के देश को बचाएंगे, अपने जीवन को बचाएंगे। इसी आसमीद के साथ में अपनी बात कतम करता हूँ। Thank you साती धन्वा, thanks, मिलते हैं में वीडियो, thank you